है अलो इस्टूरंट्स ताइम सीरीज में अभी नया मैथड हम देखते हैं थ्री यह स्मूविंग एवरेज्ज मैथड का नाम है मूविंग एवरेज मैथड और कॉस्चन में पूछा जाएगा कौन कितने यह की मूविंग एवरेज से जो है वो फाइंड करना है यहां पर थ्री यह की मूविंग एवरेज फाइंड करने के लिए बोला गया है तो सबसे पहले क्या करेंगे टोटल आफ ट्री यह लेते जाएंगे तभी जैसे तीन का टोटल किया तो कहां पर रखेंगे बीच में फिर उपर से एक छोड़ देंगे नीचे से एड करेंगे और उसके नीचे रखते जाएंगे तो इन तीनों का टोटल लेंगे 4, 5, 9 फिर उपर से एक छोड़ के 5, 9, 12 फिर उपर से एक छोड़ देंगे 9, 12, 9 फिर उपर से एक छोड़ देंगे 12, 9, 6 फिर उपर से एक छोड़ देंगे तो 9, 6, 12 इसका टोटल करेंगे तो 18 इसका टोटल करेंगे तो 12 फ्लस 9, 21 फ्लस 5 26, 30, 18 फ्लस 9, 27, 18 फ्लस 9, 3 फिर उपर से एक छोड़ देंगे तो 18 दिवाइड बाइ 3 करेंगे तो 6, 26 दिवाइड बाइ 3 करेंगे तो 3 एट जा 24 बचे, 8 पॉइंट एग्जेक्ट ली आएगा 8.67 फिर 30 दिवाइड बाइ 3 तो 10, 27 दिवाइड बाइ 3 तो 9, 27 दिवाइड बाइ 3 तो 9 तो इस तरह से यह 3 यह की मुविंग एवरेज मिलेगी तीन-तीन का टोटल लेना है तीन का टोटल लेंगे तो बीच में रखेंगे फिर उपर से एक छोड़ देंगे नीचे से एड करेंगे 4 5 9 18 18 तिवाइड भी 5 9 12 21 plus 5 26 divide by 3 18 plus 9 12 9 30 divide by 3 12 9 6 27 divide by 3 9 6 12 27 divided by 3 तो इस तरह से हमको जो है 3S की moving average मिल जाएगी आप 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 आप